Good morning my dear aspirants and welcome back to the channel. आज है 22 सितंबर और आज तक के हम सारे घटनाक्रम पर चर्चा करेंगे। चलिए आइए शुरू करते हैं। Question number one, which country has ranked first in the recently released FIFA's latest rankings? FIFA के लेटेस्ट रैंकिंग में कौन सा कंट्री पहले नंबर पे आया है? तो आपका आंसर है Belgium. Federation of International Football Association यानी फीफा का गठन हुआ था 1904 में और इसका हेडक्वार्टर है जूरिका स्विट्जरलैंड में। और नंबर टू पे है फ्रांस, ब्राज़ील है नंबर थ्री पे और इंडिया का पोजीशन है 109 पे। पिछले साल यह 108 पे था और इस बार इसका पोजीशन है 109। बेल्जियम का कैपिटल है ब्रुसेल्स और नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यानी नाटो का हेडक्वार्टर भी ब्रुसेल्स में है। और हाल में ही वर्ल्ड बैम्बू डे सेलिब्रेट किया गया था, तो वर्ल्ड बैम्बू ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर भी बेल्जियम में ही है। बेल्जियम एक यूरोपियन कंट्री है। Which state has recently decided to give cows to families with malnourished children under Poshan campaign? इनमें से कौन सा स्टेट कुपोषण से शिकार हुए परिवारों को गाय देने का निर्णय लिया है? तो आपका आंसर है सी यानी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश नॉर्थ इंडिया का एक स्टेट है और उत्तर प्रदेश का कैपिटल है लखनऊ। और उत्तर प्रदेश इंडिया का एक बहुत ही बड़ा स्टेट है जहां पर लोकसभा सीट की संख्या है 80 और राज्यसभा सीट की संख्या है 31। और उत्तर प्रदेश में ही इंडिया का पहला हेल्थ एटीएम लॉन्च किया गया था, वह लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन से। और कुशीनगर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट डिक्लेयर किया गया है हाल में ही। और आगरा का मुगल म्यूजियम का नाम छत्रपति शिवाजी म्यूजियम रखा गया है। हाल में ही राजस्थान रॉयल्स का ब्रांड एम्बेसडर किसको नियुक्त किया गया है? आपका आंसर है शेन वार्ने। शेन वार्न है ये ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर है।
और कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन लेते हैं। सचिन तेंदुलकर पेटीएम के ब्रांड एम्बेसडर है और सौरव गांगुली जो टोक्यो गेम्स 2021 में होने वाला है उसके गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं। और कपिल देव वो पिछले साल हरियाणा के स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी के पहले फर्स्ट चांसलर के रूप में उनकी नियुक्ति हुई है। Recently in which state Anna Utsav was inaugurated? Anna Utsav हाल में ही किस स्टेट में इनॉग्रेट किया गया? तो आपका आंसर है Madhya Pradesh. Madhya Pradesh central Indian state है और मध्य प्रदेश को सोया स्टेट भी कहा जाता है क्योंकि सोया की पैदावार यहाँ सबसे अधिक होती है। और मध्य प्रदेश को एक टाइगर स्टेट भी कहा जाता है, यानी मध्य प्रदेश को सोया स्टेट और टाइगर स्टेट दोनों के नाम से जाना जाता है। Recently which state's health minister has launched a bike ambulance? हाल में ही किस स्टेट के हेल्थ मिनिस्टर ने बाइक एम्बुलेंस लॉन्च किया है? तो आपका आंसर है राजस्थान। केरला हाल में ही एक सी एम्बुलेंस शुरू किया है जिसका नाम है प्रतीक्षा। कर्नाटका एयर एम्बुलेंस शुरू किया है और गुजरात सी प्लेन सेवा लॉन्च किया है। Recently which ministry has launched the Purvodaya initiative? तो आपका आंसर है B, ministry of steel. Where has India's first private jet terminal been inaugurated recently? हाल में ही इंडिया में सबसे पहले कहां पर पहला प्राइवेट जेट टर्मिनल लॉन्च किया गया है? तो वह है दिल्ली। दिल्ली के international airport that is also known as IGI Indira Gandhi international airport पे इंडिया का पहला प्राइवेट जेट टर्मिनल का उद्घाटन किया गया है। Who is the first American player to play in IPL? America का वह पहला कौन सा खिलाड़ी है जिसे आईपीएल के लिए चुना गया है? आपका आंसर है ए, अली खान।
और अली खान कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए यानी केकेआर के लिए खेलेंगे। तो अब बात करते हैं आईपीएल की, तो आईपीएल में सबसे सक्सेसफुल टीम के रूप में मुंबई इंडियंस रही है अभी तक, जो अब तक चार मैच आईपीएल का जीत चुकी है। India has recently announced to provide a soft loan of 250 million dollar to which country? हाल में इंडिया ने एक सॉफ्ट लोन अनाउंस किया है किस कंट्री को देने के लिए? तो आपका आंसर है सी, मालदीव्स। मालदीव्स अरबियन सी का एक छोटा सा कंट्री है और यह कई टापुओं से बना हुआ कंट्री है। covid 19 के वजह से मालदीव्स का टूरिज्म इंडस्ट्री काफ़ी प्रभावित हुआ है और टूरिज्म इंडस्ट्री ही मेन इकोनॉमी है मालदीव्स का। और मालदीव्स के प्रेसिडेंट है इब्राहिम मोहम्मद सोलिह और वहाँ कैपिटल है माले और मालदीव्स का करेंसी है मालदीवियन रुपया। When is the International Day of Peace observed globally? विश्व शांति दिवस पूरे विश्व में कब मनाया जाता है? तो आपका आंसर है 21 सितंबर, आंसर बी। और इंटरनेशनल डे ऑफ पीस का स्थापना हुआ था 1981 में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के द्वारा। और वर्ष 2020 का जो इंटरनेशनल डे ऑफ पीस का थीम है वह है shaping peace together. Which of the following cricketers has announced to set up a cricket academy in J&K? इनमें से कौन से खिलाड़ी ने हाल में ही जम्मू एंड कश्मीर में क्रिकेट एकेडमी सेटअप करने का घोषणा किया है? तो वह है सुरेश रैना। और यह जो क्रिकेट एकेडमी है वह जम्मू एंड कश्मीर के जितने भी एस्पायरिंग क्रिकेटर्स हैं उनको ट्रेन करेगी। और सुरेश रैना ने यह भी अनाउंस किया है कि वह पाँच पाँच स्कूल्स कश्मीर में और जम्मू डिवीज़न दोनों में खोलेगा। Which state has recently announced subsidy to open cinema halls? इनमें से कौन सा स्टेट ने हाल में अनाउंस किया है सिनेमा हॉल खोलने पे सब्सिडी देने का? तो वह है असम। असम इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में है, यानी सेवन सिस्टर्स का एक पार्ट है।
और नया सिनेमा हॉल खोलने के लिए 75 लाख तक का सब्सिडी देने का निर्णय लिया है असम गवर्नमेंट ने। और जो पुराना सिनेमा हॉल है जिसको रिनोवेशन अगर करना है तो उसके लिए 25 लाख तक का सब्सिडी मिलेगा। असम का कैपिटल है दिसपुर और वहाँ के चीफ मिनिस्टर है, वहाँ के मुख्यमंत्री है सर्बानंदा सोनोवाल और गवर्नर है Jagdish Mukhi. Who has been given the additional charge of Ministry of Food Processing Industries after the resignation of Harsimrat Kaur. Harsimrat Kaur के इस्तीफे के बाद में Ministry of Food Processing Industries का अतिरिक्त प्रभार इसे दिया गया है, वह है नरेंद्र सिंह तोमर। नरेंद्र सिंह तोमर वर्तमान में भारत के कृषि मंत्री हैं और वे मुरैना कॉन्स्टिट्यूएंसी जो मध्य प्रदेश में है वहाँ से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुने गए हैं और उन्होंने एक कृषि मंत्री के रूप में दो मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया है, वह है प्रधानमंत्री किसान मोबाइल ऐप और प्रधानमंत्री किसान रथ mobile app. Which country has recently launched 9 satellites in the LOC from a ship? LOC यानी पीला सागर से इनमें से हाल में ही किस देश ने 9 सैटेलाइट्स लॉन्च किया है? तो आपका आंसर है चाइना। चाइना कैपिटल है बीजिंग और वहाँ का करेंसी है युआन। येलो सी चाइना का जो मेन लैंड है और कोरियन पेनिनसुला है, इन दोनों के बीच में स्थित है। Thank you very much. Stay tuned for latest updates.